नमस्कार किसान साथियों जंगली जानवर और आवारा पस्वों से अपने फसलों को बचाने के लिए हमारे किसान भाई काटातार या चेन लिंक फेंस की बाड़ का इस्तिमाल करते हैं तो जो किसान भाई सस्ते में बाड़ लगाना चाहते हैं वो प्राथि मिक्ता देते हैं काटातार को तो जिन जिन राज्यों में काटातार के उपर बैन नहीं है वहाँ पर आज भी काटातार सबसे ज़्यादा यूज में किया जाता है काटातार जब किसान भाई खरीदने जाते हैं तो उनके सामने समस्या रहती है कि काटातार की मोटाई कितनी ले कौन सी क्वालिटी का काटातार ले जो उनको मजबूती के साथ साथ लंबी लाइफ भी दे तो आज की वीडियो में यही हम आपको कंप्लीट डिटेल देने वाले हैं कि कौन सा काटातार आपके लिए फाइदे का सोधा हो सकता है तो अभी हमने आपके सामने रखे हैं च्यार सबसे ज़्यादा यूज में किये जाने वाले काटातार तो एक नमबर पे है लोकल जियाई कोटिंग दो नमबर पे है मनुज का जियाई कोटिंग के साथ में तीन नमबर पे है टाटा वायरोन जियाई कोटिंग और लास्ट में है यह है आयूस टाटा का जियाई कोटिंग के साथ में यह बिल्कुल लेटेस टेकनोलोजी टाटा क इसके भी हम आपको पूरे बेनिफिट बताने वाले हैं तो जो सबसे पहले लोकल मेड है ये धाई mm की थिकनेस में है मतलब इसका डाया धाई mm का है और इसके अंदर जो कांटे मूडे हुए ये भी धाई mm की है आप देख रहे होंगे इसके उपर अभी से रस्ट लग गया है जबकि ये भी जी आई कोटिंग के साथ में था तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि इसके लाइफ कितनी होगी तो नमबर दो पे बात करें तो नमबर दो पे है मनूज का मनूज का जो वायर है ये भी जी आई कोटिंग के साथ में आता है इसमें जो वायर की और उसकी जो ठिकने से मोटाई है वो धाई mm की रहती है इसकी जो लाइफ ए आठ से 10 साल तक की बताई जाती है इसमें आप देख रहे होंगे कि इसकी जो quality है वो भी जो पहले वाला जो हमने एक नमबर बित आया उसकी तुलना में बेटर है इसकी कीमत की बात करें तो सो रुपे से 110 रुपे परती किलो तक जो है यह मिल जाता है यह डिपेंड करता है कि उस टाइम मार्केट में लोहे का क्या भाव है नमबर 3 पे बात करते हैं Tata wireon का barbed wire तो जो टाटा का तार है इसमें तीन variety आती है एक तो जिसमें तार है वो दो mm और काटा उसके उपर 5 mm का एक तार आता है जिसमें 2 mm का तार और 2 mm का ही उसके उपर जो है काटा होता है तीसरी जो size है वो आता है 5 mm का तार और 5 mm का ही उसके उपर काटा तो जो सबसे ज़्यादा इस्तिमान और demand में रहता है वो 2 mm का जो 2 mm में आता है उसकी demand market में ज़्यादा रहती है तो इसकी क्या खास बात है ये भी GI coating होती है 100 GSM से ज़्यादा रहती है और hot dip technology से इसके उपर GI coating की जाती है जिसकी वज़े से life जो है 15 से 20 साल आपको मिल जाती है इसकी अगर price की बात करें तो इसका जो price है वो 25 से 30 रुपे परती किलो जो local brand होते हैं उनकी तुलना में ज़्यादा रहता है नमबर च्यार पे बात करते हैं वो है Tata Viron का Iuse ये एक latest technology के साथ में launch किया है Tata ने जिसमें GI मतलब galvanized iron की जो coating होती है मतलब जो परत होती है उसके साथ साथ एक और परत की coating की जाती है जो है तासील 1000 वो क्या करता है और भी ज़्यादा बेहतर बना देता है और जंग लगने से बचाने में उसकी मदद करता है मतलब तार के उपर जंग जल्दी से नहीं लगता है ये ज़्यादा तर उन च्छेत्रों में इस्तिमाल किया जाता है जहां पे ज़्यादा नमी है जैसे समुंदर के आसपास के किनारे या अगर आपको लगता है आपके क्षेतरे में भी ज़्यादा पानी की नमी की दिक्कत है तो वहां पे आप टाटा आयूस का तार इस्तिमाल कर सकते हैं इसकी जो कीमत है वो टाटा वाहरोन की प्राइज जो तार है उसकी प्राइज से आठ दस रुपे परती किलो ज़्यादा रहती है तो ये थे जो ज़्यादा तर इस्तिमाल में किये जाने वाले काटा तार जो आप अपनी जरूरत के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं कुछ क्षेत्रों में काटा तार के इस्तिमाल पर रोक भी लगा दी गई है तो किसान भाई लगाने से पहले एक बार अपने क्षेत्र में जो रूल रेगुलेशन है उनको जरूर देख लें अगर आपके वहाँ पे बैन है तो इसका इस्तिमाल ना करें तो साथियो आज की वीडियो में इतना ही अगर आप कोई वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और जादा से जादा किसान भाईयों तक शेर करें ताकि किसान भाई इस वीडियो का फाइदा उठा के अच्छी क्वालिटी की जो है अपनी जुरूरत के हिसाब से काटातार चुन पाएं तो अगले वीडियो तक के लिए जै हिंद जै जवान जै किसान